आज हम एक कप गेहूं के आटे से बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी सा ये नास्टा बनाएंगे जो कि जटपड बन कर तयार होगा और खाने में भी बहुत जाद है यम्मी लगेगा और सबसे खास बात कि ये जो नास्टा ही ये लुक वाइस दिखने में बहुत ही बढ़ी आ तो मेंजिंग वाले कप से मैं मैं तो में तीन जाड़ी के घिम ले च्रूब पहँ है तो मैं पोलता वाला आट इस्तमाल कर रहें है तो आप पर शूजी तरह भारी鼹ुल नहीं है अब भालत कर आजवाइन पर क्रूबक कर दो बढ़नाला आजवाइबे़ ल supervise 4 वाण वार आधि चंबस के करीबन हल्दी पाउड़र से कलर बहुत इबड़ी आता है और हल्दी पाउड़र हमारे सेहद के लिए भी भी फायले मन होती है गियों काटा जो है वो हर घर में एवलेबल होता है तो आप इस नास्ते को जब मर्ची चाहे तब बना सकते हैं आदी जमस के करीबन एट कर देंगे नमक आपके स्वाद के अनुसाने आपर डाल सकते हैं अब इसमें हम डालेंगे 3 टेबल स्पून के करीबन ओयल तो आप कोई जो हमने तेल लाला है आटा वगेरा मसाला वगेरे डाय रहे हो सब आठे के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाने चाहिए तो इस तरह से हम हातों से इससे क्रंबल करते रहेंगे ताकि तेल जो है वो अच्छी तरह से आठे के अंदर मिक्स हो जाए तो दीखे तेल बिलकुल बढ़िया तरीके सची तरह से मिक्स हो चुका है आटे के अंदर अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा लगा कर तयार करेंगे आटा आपको ऐसा लगाना है जैसा हम पूरिया पराठी के लिए लगाते एकदम ज़ादा सक्त भी नहीं लगाना है और एकदम ज़ादा नरब भी नहीं लगाना है तो आप देख सकते हैं आटा लगकर रेडी हो चुका है इस तरह का आपको आटा लगा कर तयार करना है अब आटे को हम ढख करके पांच मिट के लिए रेस्ट करने के लिए ऐसी ही छोड़ देते हैं ताकि जो आटा है बलकुल बढ़िया तरीके से रेस्ट कर ले जो हमारी रेसिपी वह भी बढ़िया बन करता है यार हो अब मैंने आपर लिए है चार उबले हुए आलू जिसे मैंने अच्छी तरह से ठंडा कर लिया है तो इसे हमें ग्रेट करके लेना है तो ग्रेटर की हैल्प से हम आलू को इस तरह से ग्रेट करेंगे यह बहुत ही important step है आलू को यहाँ पर आप ग्रेट करके ही लीजिएगा यह दिया आप हाँतों से mash करके लेंगे तो उसमें बड़े टुकड़े रह जाते हैं कारण मैं आपको बाद में बताऊंगे कि किसलिए आपको यहाँ पर आलू को ग्रेट करके लेना है अब इस ग्रेट के हुए आलू के अंदर हम कुछ बेसिक से मसाले अड़ करेंगे तो तीखे पन के लिए डालेंगे हम आदी चमज के करीबन लाल मिश पाउडर तीखा पन आपको इसमें जित्ता रखना उसके अकॉर्डिक आप यहाँ पर लाल मिश पाउडर डाल सकते हैं एक चुथाई चमज के करीबन डालेंगे हल्दी पाउडर मैंने बहुती कम मसाले डाल कर इस नास्ते को बनाया है आप चाहें तो अपनी एक शानों सार इसमें मसाले अट कर सकते हैं एक चुथाई चमज के करीबन इसमें हम डालेंगे काली मिर्ज पाउडर आदी चमज के करीबन इसमें हम डाल देंगे चाट मसाला फिर इसमें हम डालेंगे थोड़ा सहरा धनिया भारिक कटा हुआ फिर डालेंगे आधी चमश के करीबन नमक अब इसमें हम डालेंगे कॉन फ्लोर तो तीन चमश के करीबन इसमें हमें कॉन फ्लोर डालना है और कॉन फ्लोर डालना बहुत ही ज़रूरी है इसे आप ज़रूर डालिएगा कारण में आपको बात में बताऊंगे कि किसलिए आपको आपको कॉनफलोर डालना बहुत ज़रूरी है तो जित्ते मैंने आलू लिये हैं उसके अकॉरण यहाँ पर तीन चमच कॉनफलोर इनफ है इसे ज़्यादा नहीं डालिएगा करेंगे पानि एक लोगेरा नहीं डाला है इस्में आलू के लमाश्या उसी की कारण जो यह आपको पसंदों आप के अंदर से डाल सकतें अ आप केंदर से टाल सकते हैं यदि ये मिशन आपको ड्राय लगे तो आप एक से दो चमच पानी का इस्तमाल कर सकते हैं अब इस आलू के मसाले को हम लग देते हैं साइड में पांच मिनिट भी कम्प्रीट हो चुके हैं आटे ने भी अच्छी तरह से रेस्ट कर लिया है तो आटे को हम एक बर इस तरह से मसल लेते हैं और मसल कर स्मूथ कर लेंगे अब इस आटे में से हम थोड़ा पोशन लेंगे और इस तरह से इसके एक लोई बनाएंगे तो मैंने आप पर दो लोई बनाकर रेडी कर ली हैं अब एक लोई लेंगे हम इस तरह से इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आठा डस करेंगे और इसे बेलेंगे तो इसे ना तो जादा पतला बेलना है और ना ही जादा मोटा बेलना है तो आप देख सेकते हैं, इस तरह से मैंने इसकी रोटी बेल ली हैете, और इसकी थीखनेस भी आप देख सकते हैं, तो थोड़ा थोड़ा मसाला हम इसके उपर डाल देंगे और इस तरह से चमच की हर्प से हम इसे रोठी के उपर इस तरह से स्प्रैट करते जाएंगे इसलिए मैंने आपको कहा था कि आलू के बड़े टुकड़े नहीं देना चाहिए देखे क्योंकि हमें आलू के बड़े टुकड़े रहेंगे तो इस तरह से आलू के प्रेशर से वह रोटी जो है वह फट जाएगी इसके किनारों पर आपको स्टफिंग को नहीं लगाना है जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं इसी तरह से आपको यहां पर स्टफिंग को फैलाना है अब जो हमने दूसरी रोटी बनाई है उस रोटी को हमें इसके ऊपर रखना है अच्छी तरह से सैट कर देते हैं और क दोनों रोटी के बीच में जो है वो बिल्कुल एक दूसरे के साथ चिपक जाए अब इसे हम कट करेंगे तो आधा-धा इंच में हमें इसकी लंबी-लंबी स्ट्रिप करना इस तरह से अब इस साइट से में इस तरह से कट कर लेंगे तक एम एक छोटी-छोटी से चोकूर पीस मिल जाए और साइज आप देख सकते हैं दोनों साइट से आपको आधा-धा इंच में इसे कट करना है अज इसमें से हम एक पीस लेंगे इस तरह से और इस तरह से जॉइंट करेंगे आप देख सकते हैं दोनों हिस्ते को उठाकर इस तरह से मोड देंगे और उंगली की आप देख सकते हैं और बहुत ही इजी इसे बनाना एक बर मैं आपको फिर से और बना कर बताती हूं इस तरह से पीस लेना है इसके दोनों कॉर्णर को मिलाना है और चिपकाने के बाद इसे में पलेट कर दूसरे वाले साइट के कॉर्णर को जोइन करना है तो चारों को आप इस तरह से जॉइन कर देंगे तो बहुत ही बड़ी है फ्लावर शेप में नास्ता मिल जाएगा तेल विल्कुल बड़ी है तरीके से गरम हो चुका है नास्ते को फ्राय करने के लिए तेल बड़ी हाट गरम होना चाहिए ठंड़ा नहीं होना चाहिए और नहीं एक दम तरह दालिएगा अब को आलू के मसाले के अंदर कॉन्फलोर डालना इसले जरूरी है यदि आप उसके अंदर कॉन्फलोर नहीं डालेंगे तो जब आप इस तरह से नास्ते को फ्राय करेंगे तो जो अलुकी से एक बैंडिंग बह जाती है और जब हम इने फ्राय करते हैं तो वह उपर से फ्राय हो जाते हैं तो जो स्टफिंग यह वो तेल के अंदर फैलती नहीं है इसलिए आप कॉन फ्लोर को जरूर डालिएगा अभी नास्तों को अच्छी तरह से पहले फ्राय होने देंगे उसके बाद हम इसमें चम्मस लगाएंगे तो यह हलके से फ्राय हो च आप चाय के साथ खाएं या अपनी मन पसंद किसी भी चटनी के साथ खाएं या ऐसे खाएं यह नास्ता बहुत ही तीस्ती लगता है और बनाने में भी आसान है तो इससे जरूर बनाईएगा रेसिपे चलेगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा चै